राजधनी चैपूर की संसिटी टाउंशिप में पिछले दिनों हुए फूलचंद यादव हत्यकान का पुलिस ने आखिरकार परदाफाश कर दिया इस मामले में पुलिस ने मृतक के बेटे को गिरफतार कर लिया और मामले का खुलासा करते वे एडिशनर कमिशनर लक्षमन गोड ने बताया कि पुलिस ने संसिटी मामले में संदिक भूमिका रखने वाले सभी लोगों से कड़ाई से पूछताश की जिसमें मृतक के बेटे विशाल और फविक्की ने वारदात को अंजाम देना कबूल कर लिया इस दुरान आरोपी ने बताया कि फूलचंद यादव के शराब पीने और साथी घर में आए दिन मारपीट करने के चलते उसने इस वारदात को अंजाम दिया फिलाल पुलिस आरोपी से अपूछ ताश कर रही है कि शाथ अलनकर इसको फूल फिए अदमी है घर की आपशी नडाई है घर की आपशी नडाई में जो निज़ों करें गर्वा दी जाए इस थी उसको नद्फ अन्फ और गेल का रूप दिया गया जिए विलकुल नहीं पतला लगा जिस दंग से और दोनों में टगल हुआ है मारने वाले मृतक में उस दंग से गटना 15 मिल्ट तायम लेगी दस पंदर मिल्ट का लगा है दिकी विभास विशालुस दिकी लगातार से पूस्ताज करते रहे इसकी बैयान रिखार्ड करते रहे तो वह दीर दीर है जहतका सा खाने लगा तो प मेरे मेरे बताजिका